Hello everyone of class 10th. Now it's a third question of exercise 6.2. इसमें एक फिगर दे रखा है आपको। इसमें जो एल एम है ये पैरेलल है बी सी के, एल एन पैरेलल है सी डी के, and we need to prove that A M upon A B is equal to A N upon A D. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। एट फर्स्ट हम कंसिडर करेंगे ट्राइंगल ए बी सी में, in triangle A B C L M parallel B C, L M parallel B C. Show by Thales theorem. Thales theorem से क्या होगा, A M upon M B is equal to A L upon L C. ये तो आप जानते हैं, एक इक्वेशन हो गई। नाउ नीचे वाले में देखो आप ए सी डी में, ए सी डी में क्या है, L N parallel C D, ये दे रखा है, इसमें भी थेल्स थ्योरम लग जाएगा। थेल्स थ्योरम लगाएंगे, इसमें भी क्या आएगा, इसमें A N upon N D is equal to A L upon L C. A N वैसे लिखा होगा हमने, A N upon N D is equal to A L upon L C. From equation first and second, इन दोनों के राइट हैंड साइड इक्वल है। देखो A L upon L C इसमें भी है, ए एल अपॉन एल सी यहाँ भी है, तो लेफ्ट साइड इक्वल हो गई M A M upon M B is equal to A N upon N D. अब अगर हम इसका रेसिप्रोकल कर दें, एम बी को ऊपर ले जाएं, ए एम को नीचे, दोनों तरफ का रेसिप्रोकल कर दिया मैंने। अब इनमें दोनों तरफ वन ऐड कर दो, एडिंग वन बोथ साइड्स लिख लीजिएगा राइट साइड, उसमें वन के नीचे डिनोमिनेटर में वन माना, एलसीएम लिया, ए एम आया ऊपर एम बी, ए एम वन जा ए एम, यहाँ भी वैसी रहा, ए एन नीचे आया, ए एन से डिवाइड किया, ये एन डी बचा, प्लस जैसे आप नॉर्मली करते हैं एलसीएम लेके, M B plus A M, देखिए ध्यान से क्या आ रहा है, M B plus A M पूरा क्या आ जाएगा, ए बी, ये आ गया A B, A B upon A M हो गया। यहाँ N D plus A N, ध्यान से देखिए एन डी और ए एन दोनों को जोड़ेंगे क्या आएगा, A D, A D upon A N. फिर से रेसिप्रोकल कर दीजिए, ए एम ऊपर ए बी नीचे, ए एन ऊपर ए डी नीचे, तो A M upon A B equal to A N upon A D. यही आपको प्रूव करना था, A M upon A B equal to A N upon A D. इस तरीके से होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे नेक्स्ट वीडियो में।